Hi friends, welcome back to the channel. मैं हूं shweta singh और आज मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूं एक बहुत ही ज़रूरी इन्फॉर्मेशन। फ्रेंड्स, अगर आप घर बैठे शॉपिंग करना चाहते हैं, हालांकि ऑनलाइन शॉपिंग सबको पसंद है क्योंकि ये किसी भी टाइम कभी भी हो जाती है, तो मुझे बहुत पसंद है। और फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट आपको अच्छे प्राइस में मिले तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है, उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको काफ़ी कुछ मिलेगा। आपको कपड़े चाहिए, ब्यूटी प्रोडक्ट चाहिए, घर को डेकोरेट करना है या किचन के लिए कुछ भी खरीदना है तो सारी चीज़ें वहाँ पे आपको मिलेंगी। एक बार विजिट ज़रूर करिएगा। और मैंने तो अक्सर जब भी मैं कुछ मंगवाती हूँ और किचन में जो भी मैं यूज़ करती हूँ तो ज़्यादातर मैं वहीं से करती हूँ और मुझे काफ़ी पसंद आता है और वहाँ से आप काफ़ी कुछ मंगवा सकते हैं। तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करिएगा।
फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ हांडी में बनने वाली एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी जो सबको बहुत पसंद आती है। फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी दाल हांडी और वो भी kaddu wali daal बनाऊंगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो हांडी में मैंने आधे घंटे के लिए पानी भर के रख दिया था, आधे घंटे बाद पानी को निकाल दिया है और अब मैं इसको गैस पे रखी हूँ और इसमें मैं डाल रही हूँ दाल। यहाँ पे मैं एक कप तुअर दाल डाल रही हूँ और दाल को मैंने आधे घंटे के लिए भिगा दिया था। इससे क्या होता है कि दाल अच्छे से फूल जाती है और जल्दी बन के तैयार होती है। और दाल डालने के बाद मैंने इसमें पानी डाल दिया है और पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखनी है क्योंकि हम लोग हांडी में पका रहे हैं तो टाइम लगता है, तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा रख डालना होता है इसमें। और उसके बाद मैं इसमें डाल दी हूँ नमक स्वाद के अनुसार और हल्दी। और उसके बाद अब गैस को ऑन कर देंगे। फ्रेंड्स, हांडी में बनने वाली दाल सब्जी कोई भी रेसिपी हो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो अब मैं इसे कवर कर दी हूँ और इसमें बॉयल आने तक का वेट करना है। और फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें बहुत ज़्यादा बॉयल आएगा तो ये जो इसमें दाल है ना वो गिरने लगेगा, तो बीच-बीच में आपको इसे खोल के चेक करते रहना है क्योंकि ना जो हांडी है वो छोटी है, इसके लिए अगर आप बड़ी हांडी लेते हैं तो ये दिक्कत आपको ज़्यादा नहीं आएगी। हालांकि आप देख सकते हैं इसमें पानी ज़्यादा है और हांडी हमारी छोटी है, इसके लिए मैं बार-बार खोल के चेक कर रही हूँ। और उसके बाद आप देख सकते हैं इसमें अब बॉयल आने वाला है। तो बस ऐसे ही इसे बीच-बीच में हम चलाते हुए पकाएंगे ताकि दाल जो है वो उफान मारे और नीचे ना गिरे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दाल में बॉयल आना शुरू हो चुका है।
तो अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच देसी घी और इस टाइम पे देसी घी डालने से ना दाल बहुत अच्छी बनती है। तो इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, आप चाहें तो इसे कुकर में, हांडी में जैसे चाहे बना सकते हैं। और अब मैंने इसमें कद्दू डाला है, थोड़े से कद्दू को काट के और दो हरी मिर्च डाली है। फ्रेंड्स, ये कद्दू डाल के दाल जो बनती है ना बहुत टेस्टी बनती है। वैसे तो बच्चे कद्दू खाना नहीं पसंद करते, लेकिन आप इस तरीके से kaddu wali daal बनाएंगे तो बहुत पसंद करेंगे। तो उसके बाद मैंने इसे 10 मिनट के लिए कवर कर दिया था और 10 मिनट बाद इसका ढक्कन हटा के एक बार मैं चेक कर ले रही हूँ। और दाल भी हमारा पकना शुरू हो चुका है, साथ में कद्दू भी। तो बस ऐसे ही बीच-बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे और 10 मिनट बाद वापस से मैंने इसका ढक्कन हटाया है। और फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं दाल काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गई है और कद्दू भी हमारा पक चुका है। तो बहुत अच्छे से इसमें दाल पक चुकी थी तो मैंने गैस को बंद कर दिया और उसके बाद अब हम इसका जो तड़का होता है वो तैयार करेंगे। तो दाल को हम लोग साइड में रख देंगे और यहाँ पे गैस पे मैंने एक फ्राइंग पैन रखा है और उसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल। और सरसों का तेल डालने के बाद ये सरसों का जो तेल होता है उसे काफ़ी अच्छे से गर्म करना होता है ताकि तेल से थोड़ा धुआं निकलना शुरू हो जाए। तो यहाँ पे तेल हमारा काफ़ी अच्छा गर्म हो चुका था। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा हींग और हींग डालने के बाद साथ में इसमें डाल देंगे जीरा और जीरा को अच्छे से ब्राउन होने देंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे ढेर सारा अदरक लहसुन और हरी मिर्च। यहाँ पे आप देख सकते हैं अदरक लहसुन हरी मिर्च को मैंने बारीक चॉप कर लिया है, तो वो हम इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है, आप सब उसे चेक ज़रूर करिएगा। डिस्क्रिप्शन मेरा और लिंक पे विज़िट करिएगा क्योंकि मेरा लिंक के थ्रू आप घर बैठे ढेर सारी शॉपिंग कर सकते हैं काफ़ी अच्छे प्राइस में। तो यहाँ पे अदरक लहसुन हमारा काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका था, तो एक बड़ी प्याज को चॉप करके मैंने इसमें डाल दिया है और प्याज को भी हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है इसमें ताकि प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अपने कुकिंग में जो भी प्रोडक्ट मैं यूज़ करती हूँ ना किचन में, तो काफ़ी कुछ मैंने वहीं से परचेज़ किया है काफ़ी अच्छे प्राइस में, अच्छी क्वालिटी के साथ में। तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्याज हमारी काफ़ी अच्छे से पक रही है और इसका कलर भी चेंज होना शुरू हो चुका है। तो थोड़ी देर और इसे हम ऐसे ही भूनेंगे। और फ्रेंड्स, मिट्टी के बर्तन में बना हुआ खाना ना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, तो अगर आपके पास हो तो ज़रूर ट्राई करिए, टेस्ट भी बढ़ता है। तो यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज, सॉरी टमाटर को मैंने काट के इसमें डाल दिया है। और टमाटर डालने के बाद इसे अच्छे से पकाएंगे ताकि टमाटर हमारा काफ़ी अच्छे से पक के इसमें मिक्स हो जाए।
और फ्रेंड्स, अगर आप मिट्टी के बर्तन में कुछ भी बनाना चाहते हैं तो ज़रूर ट्राई करिएगा, उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। और जो जो लोग इसमें बनाते होंगे उनको तो पता ही होगा। और ये मिट्टी के बर्तन तो अब हर जगह बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं, तो रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर को भी मैंने काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा डालूँगी लाल मिर्च का पाउडर और उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी सी कसूरी मेथी और उसके बाद थोड़ा सा हरा धनिया डाल के इसे थोड़ी देर और भून लेंगे। और फ्रेंड्स, ये जो मसाले हैं सब मसाले सूखे हुए हैं, तो सूखे मसाले को भूनते समय हमेशा गैस की हीट को लो रखना है। लो फ्लेम पे इसे अच्छे से भून लेना है। धीमी आंच पे इसे दो से तीन मिनट भूनने के बाद ये तड़का हमारा बिल्कुल तैयार हो जाएगा। और हाई फ्लेम पे मत भूनिएगा क्योंकि मसाला बहुत जल्दी जलने लगता है, क्योंकि सारे मसाले ड्राई हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से मसालों के साथ में ये तड़का पूरा हमारा तैयार हो चुका है और बहुत टेस्टी लगता है। इस तरीके से आप kaddu wali daal बनाएंगे ना, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। और ये दाल की रेसिपी आप कुकर में भी बना सकते हैं। तो ये तड़का हमारा तैयार है। तो अब हम दाल में तड़का लगा देते हैं। तो यहाँ पे दाल मैंने ढक के रखी थी और उसमें इसको डाल देंगे और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स, अभी इसका एक तड़का और बाकी है, तो चलिए अब हम वो भी लगा लेते हैं। तो गैस पे मैं रख दूँगी एक पैन और उसमें मैंने दो से तीन चम्मच डाला है देसी घी। और जब घी हमारा गर्म हो जाएगा ना, तो इसमें हम डालेंगे वड़ी। और यहाँ पे जो मैं वड़ी डालने वाली हूँ, ये उड़द दाल की जो वड़ी बनती है ना हमारे यूपी में बहुत ज़्यादा फेमस है, तो ये वो वाली वड़ी है। इसे मैंने थोड़ा तोड़ लिया है और उसको घी में फ्राई करेंगे, फिर इसी के साथ में हम तड़का लगाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है और उसके बाद अब हम दाल में तड़का लगा देंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके से ये दाल आप बनाओगे ना, बहुत टेस्टी बनती है और एक बार आप बनाओगे तो बार-बार बनाना पसंद करोगे। तो ये तड़का दूसरा वाला भी हमारा तैयार है, तो वापस से हम इसमें तड़का लगाएंगे और वो जो जिससे मैंने फ्राई किया था ना, उसको डाल के इसमें और ढक देंगे पाँच से दस मिनट के लिए, ताकि इसमें ना पूरी खुशबू उसकी आ जाए। और पाँच से दस मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएंगे और ये दाल जो है वो सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे आप राइस के साथ में, रोटी के साथ में, जैसे भी आप बनाते हो इंजॉय करिए, बहुत टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, ये दाल हमारी बन के तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि मैं कोई भी रेसिपी वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप मेरी वीडियो को देख सकें। और फ्रेंड्स, मेरी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करिएगा घर बैठे ढेर सारी शॉपिंग करने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना अपने फैमिली का ध्यान रखिए और आपको कैसी लगी ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Bye bye and take care, thanks for watching.